दो बात करने हैं कि जो निउट्रल वायर होती हैं क्या उसमें कोई करन्ट फ्लो करता है या फिर उसमें करन्ट फ्लो नहीं करता है आज काड हमारा टॉपिक यह है ठीक है तो चलिए इस्टार्ट करते हैं देखिए जो हमारे घरों के पास four transmission lines नजर आती हैं यह जो four lines होती हैं इसमें से एक हो जाएगा R face का, एक हो जाएगा Y face wire, एक हो जाएगा B face wire और एक होता है neutral wire यह four wires होती है अब यह जो चारो wires होती है यह transformer से आती है right, transformer का जो secondary side है वहां से यह four wires का connection होता है जैसे कि यदि मैं यहां पर दिखाऊं कि four wires का connection in transformer suppose transformer का यह जो secondary है, secondary में this is R face, R face का winding है यह transformer के secondary में उसके बाद जो Y face है, Y face की winding यह है this is Y face और यहां पर है B face की winding this is B face तो R, Y, B यह तीनों phases है, transformer के secondary का right, यह transformer के secondary के यह तीनों phase winding है R face की winding है, Y face की winding है, B face की winding है तीनों को हम star में connect करते हैं, जो हमारा distribution transformer होता है उसके जो secondary sides होते हैं, जो तीनों phases होते हैं, secondary side के उन तीनों को हम star में connect करते हैं, तो जब हम इसको star में connect करेंगे तो यहाँ पर हमें एक neutral point भी मिलता है, this is a neutral point, yeah, this is neutral यहाँ से में neutral तो मिला, उसके बाद हम क्या करते हैं, जो यह neutral होता है neutral से हम इस wire को लिख आएंगे, this is a neutral wire, यह है R face का wire, इसके साथ connect करेंगे इसके साथ connect करेंगे, this is B face wire, और इसको हम इसके साथ connect करेंगे तो जो तीन phase wires है, R face, Y face और B face, यह तीनों phase wires हमारे कहां सा है transformer का जो secondary है, उसके phase से, तो तीन phase तो यहां से connect हुआ, और जो last में जो wire है वो हमारा neutral wire है, और neutral wire हमारा कहां से करेंगे उटता है, neutral point of secondary side of transformer अब हम क्या करते हैं, यह जो neutral point है, इसको हम ground भी करते हैं लास्ट वीडियो में मैंने आपको बदाया था, कि जो neutral point है, उसको हम ground भी करते हैं अब यह जो हमारी four wires है, यह हमारे घर के पास आपको नजर आती है, और इसी मेंसे आपको किसी एक phase से connection लेना होता है यहां पर एक हाउस है, यहां पर एक हाउस यहां पर है, एक हाउस यहां पर है, यह तीनों जो हाउसे से हैं, इनका connection और फेज से हैं आर फेज से इनका connection है, यानि कि इसके घर का जो main socket होगा, उसमें phase wire, यानि कि live wire का connection होगा, आर फेज से, this is live wire, और neutral point यह यहां से लेगा, neutral point यह लेगा, यहां से, ओके, यहां से इसा connection होगा, similarly, जो यह घर है, suppose this is a, b, c, a, b, c, यह तीनों houses हैं, भी house की यह दिमें बात करूँ, तो इसका भी connection कहां से होगा, इसी r phase से होगा, और neutral यह यहां से लेगा, c phase का भी, जो इसका connection है, live wire यहां से लेगा यह, और neutral connection इसके, इसके साथ होगा, यहां से, a, b, c, यह तीनों houses हैं, जिनका connection r phase के साथ है, अब मैं यहां पर दिखाता हूँ, कि, यहां पर देखे, यहां पर तीन और houses हैं, तीन houses और भी हैं, d, e, f, इन तीनों का connection, b phase से हैं, तो यह क्या करेगा, और, b phase से, इसका जो live wire है, b phase होगा, और neutral यह, यहां से लेगा, similarly, जो e house है, उसका भी connection है, b phase से, तो वो ऐसे connect करेगा अपने आपको, जो f house है, उसका भी connection, b phase से है, it means, इसका connection ऐसे होगा, है न, तो तीन houses को connect किया गया है, r phase से, तीन houses को connect किया गया है, b phase से, और फिर, तीन और हम houses को consider गर लेते हैं, जिसको हम connect करेंगे किस के साथ, y phase के साथ, देखो, यहाँ पर मैं, तीन और houses को consider करता हूँ, g, h और i, यह तीनों houses है, इन तीनों का connection है, y phase के साथ, इट मेंज, लाइव वायर यहां से लेगा, नूट्रल यहां से आएगा, लाइव वायर यहां से लेगा, नूट्रल इसका यहां से connect होगा, लाइव वायर इसका यहां से होगा, नूट्रल यह यहां से connect करेंगा, सो यहां पर आपको पूरा पिक्चर क्लियर हो गया होगा कि जो हमारी सोसायटी है उसमें जितने भी हाउस्स होते हैं उसको लगभग equally हम डिवाइड करते हैं रैट equally हम डिवाइड करते हैं यह काम होता है electricity board का, ये decide करना है कि कितने houses from connect करेंगे R phase के साथ, कितने को Y phase के साथ और कितने घरों का जो connection है वो B phase के साथ होना चाहिए वो लगभग equally वो divide कर लेते हैं लेकिन इसके बावजूद भी जो ये load है, total load suppose ये जो तीन घर हैं इन तीनों घरों में जितने भी equipments, electrical equipment जितने भी use हो रहे हो, सबका जो power rating है और इन तीनों घरों में जितने use हो रहे हो, electrical equipment है उनका जो power rating है और ये तीनों जो घर है इन तीनों का जो total power rating होगा क्या ये तीनों practically equal होगा ऐसा practically ऐसा possible नहीं होता है तो यहां पर हम क्या करेंगे एक हम ideal case लेंगे कि जितने भी houses को connect किया गया है R phase के साथ सबका power rating same है Y phase के साथ भी और B phase के साथ भी जितने घर को R phase के साथ connect किया गया है जितने घर को Y phase के साथ connect किया है और जितने घरों को B phase के साथ connect किया गया है सभी का जो power rating है वो same है तो एक हम ये case लेते हैं ये हमारा ideal case होता है बड़ practically ऐसा होता नहीं है तीनों घरों का तीनों जो phases है इन तीनों phases के साथ जितने भी equipments connected हैं जितने भी घरों के equipments connected हैं सारे के जो power rating होंगे सभी different होंगे same नहीं होंगे तो ये हमारा practical case होगा तो पहले हम यहां पर ideal case देख लेते हैं ideal case देख लेते हैं ideal case हम क्या करते हैं कि जो हमारा r phase है this is r phase r phase और ये हमारे r phase की wire है r phase wire r phase की wire और neutral के साथ this is neutral point तो r phase और neutral के साथ तीन घरों को हमने connect किया था और तीनों का जो total power rating है उससे हमने calculate कि total impedance उसका कितना होगा तो यहां पर मैं लिख देता हूँ कि यहां पर जितने भी तीन घर तीन houses यहां पर connected है तीनों का जो total impedance होगा वो impedance यहां पर मैं assume कर लेता हूँ कि 10 attending all of 30 degree होगा इतना impedance उसके साथ connected है r phase wire के साथ उसके बाद अब यहां पर देखो कि जो y phase है suppose this is y phase y phase wire के साथ y phase और neutral के साथ y phase और neutral के साथ यह तीनों घरों को connect किया था है ना y phase और neutral के साथ कौन कोई साथ देखो y phase और neutral के साथ यह तीनों घरों को connect किया गा था जी एच आई तो जी एच आई का जो combined जो total impedance है वो हमने assume कर लिया कि यह भी हमारा 10 attending law of 30 degree होगा यह दोनों सेम है हमने इसा assume किया है उसके बाद यहां पर देखो यहां कहीं होगा बी phase वायर तो बी phase वायर और neutral के साथ देखो बी phase वायर यह है और neutral यह है बी phase वायर और neutral के साथ हमने इन तीन houses को connect किया था DEF तो इन तीनों का जो total impedance है उसको भी मैं यहां पर resume कर लेता हूँ कि वो जो total impedance है यह है 10 attending law of 30 degree ohm यह क्यानि कि तीनों phases में जितने भी equipments connected है सब का power rating सेम है तभी तो total impedance सब का सेम आया है हर एक phase में कितने impedance connected है 10 attending law of 30 degree ohm यह हमारा ideal phase है यह है अब आप यहां पर देखो जो supply side है यह तो हमारा load हो गया अब हम supply side देखते हैं देखो transformer का R phase secondary side का Y phase B phase R phase जो wire है वो इसके साथ connect होगा B phase जो wire है B phase जो wire है वो इसके साथ connect होगा Y phase जो wire है वो इसके साथ connect होगा इसके बाद जो हमारा neutral point होगा वो किसके साथ connect होगा यहां यह जो neutral है this is neutral यह जो neutral point है वो यह neutral wire है वो की यहां पर connect होगा ऐसी राइट अब यह तो transformer है है नो यह transformer का secondary side है अब जो transformer का secondary side का जो neutral point होता है उसको हम ground करते हैं तो यहां पर मैंने इसको ground कर दिया ground कर लिया it means यहां का voltage, ground का voltage तो हम एस्यों करते हैं, 0 volt, तो यह जो neutral point है, यहां का voltage कितना हो जाएगा, यहां का voltage भी होगा, 0 volt, ओके, अब देखो, यह तीन phases है, तीन phase में, जो voltage होंगे, उसको मैं आप दिखाता हूं, यह voltage हमारे कितने कितने होंगे, तेकि जो R phase है, एक phase का जो voltage है, इसको मैं assume कर लेता हूँ 220V generally 220V ही होता है लेकिन इसके साथ angle भी आएगा angle इसका मैं assume कर लेता हूँ 0 degree और जो Y phase है Y phase का जो voltage होगा plus minus ये हो जाएगा 220V but इसका जो angle होगा 120 degree से लैक करेगा तो minus 120 उसके बाद जो हमारा B phase है B phase का जो voltage होगा जो phase कहने का मतलब कि जो B phase की जो winding है transformer की जो winding है उस winding में voltage वो EMF induce होगा है ना जो voltage induce होगा मैं उसकी बात कर रहा हूँ वो कितना होगा यहाँ पर होगा 220 attending log plus 120 degree ये B phase की winding में इतना voltage induce हो रहा है अब आपने क्या किया है कि ये जो हमारा neutral wire है neutral wire के साथ आपने आपने यहाँ पर connect किया है तो देखो यहाँ पर जो हमारा transformer side है यहाँ का जो neutral है यह 0 volt है तो यहाँ यह जो हमारा neutral है यहाँ का voltage कितना होगा यहाँ का voltage भी होगा जाएगा 0 volt हो जाएगा ओके यहाँ का voltage है 0 volt अब देखो R phase और neutral के across यहाँ पर voltage है 220 at an angle of 0 degree तो यहाँ का जो R phase है load side की में बात कर रहा हूँ R phase और neutral के बीच में जो voltage आएगा यह भी कितना होगा यह भी हो जाएगा 220 at an angle of 0 degree similarly जो Y phase है Y phase और neutral के बीच में वही voltage आएगा जो कि transformer के Y phase और neutral के बीच में voltage है यहाँ पर जो voltage है यह है 220 at an angle of minus 120 so यहाँ भी voltage हमारा कितना आएगा यहाँ आएगा 220 angle minus 120 degree similarly जो B phase है इसके across कितना voltage आएगा यह आएगा 220 at an angle plus 120 degree यह इतना voltage आपको नजर आएगा अब यह तो हमारा load side है जो कि मैंने blueing से आपको दिखाया है वो हमारा load side है अब load side में देखो कि जो R phase से connection है इसमें जो current flow करेगा यह कौन सा current होगा आईर यहां पर देखो यहां पर करेंट आ राहा है कि this current is IR Japan यहां जो current जाया・दिस करेंट्टित आयी वाय वाय फेस करेंट और यहां जो current जायारा यह करेंट यह करेंट इस करेंट आय बी थे करेंट इं好的 current को हम find out करेंगे तीनों phase current को find out करने के बार जो हमारा neutral point है यहां load का neutral point है this is load लिख देता हूं यहां पर blue ink से जो भी मैंने दिखाया है यह है load side और जो हमारा red ink से यहां पर दिखाया गया है यह है transformer side right so load side में हम बात कर रहे है R phase current है IR Y phase current है IY B phase current है इन तीनों current को find out करेंगे find out करने के बार जो load की side का neutral point है इस point पर हम केसील apply करेंगे किर्चॉप्स current log राइट जो देखो सबसे पहले क्या करते हैं फेस current को हम find out कर लेते हैं आर फेस का current IR IR कितना होगा जो हमारा IR current है वो कितना होगा यहां पर देखो जो voltage है 220 अटेनिंगल अफ 0 डिगरी और impedance कितना है 10 अटेनिंगल अफ 30 तो current यहां पर हो जाएगा 220 अटेनिंगल अफ 0 डिगरी यह कितना होगा वाइफेस के क्रॉस का voltage कितना है 220 अटेनिंगल माइनस 120 डिगरी डिवाइड वाइफेस से जो impedance connected है वो कितना है 10 अटेनिंगल अफ प्लस 30 डिगरी सो यह current हो जाएगा 22 अटेनिंगल अफ माइनस 150 डिगरी इतने आंप्यर का यहां पर current होगा अब देखो जो बीफेस का current है वो कितना होगा बीफेस करेंट हो जाएगा बीफेस का voltage 220 अटेनिंगल प्लस 120 डिगरी divided by impedance which is 10 अटेनिंगल अटेनिगरी जब आप इसको calculate करोगे तो यह कितना होगा 22 अटेनिंगल अटेनिगरी है ना ते सामने यानि की तीनों phase current आपको पता चल चुका है अब सिर्फ आपको क्या करना है जो हमारा neutral point है वहां पर हम apply करेंगे nodal analysis या फिर आपको यहां से यह current है आई आर 22 अटेनिंगल अलोफ माइनस 30 डिगरी था इधर से current आ रहा है इस यह फेस करेंट आई बाई 22 अटेनिंगल अलोफ माइनस 150 डिगरी देस और यहां से current आ रहा है बी फेस का current है आई बी 22 अटेनिंगल अलोफ 90 डिगरी यह तीनों current हमारे इस point पर मिल रहे है और यह जो point है यह क्या है दिस इस neutral point राइट दिस इस neutral point अब इस neutral point पर हम apply करते हैं केसी ठीक है apply किट्चॉफ्स current law at neutral point जो neutral point होगा लोड का वहां पर हम केसी अलपाई करने बारें केसी अलपाई करेंगे तो तीन incoming currents है अब यह जो हमारा neutral point है यहां से आपने देखा होगा कि न्यूट्रल न्यूट्रल point से एक wire connected है transformer के secondary में तो तीन phase से incoming current आ रहा है उस neutral point के लिए तो sum of the all incoming currents equal to outgoing current यहानी कि मैं यहां पर यह दिक्वा हूँ यह जो neutral point है neutral जो wire है this is a neutral wire इस neutral wire में यहां पर current flow करता है IN तो हमें IN को find out करना कि कितना होगा neutral current कितना होगा neutral wire में flow होने वाला current कितना होगा इसको find out करेंगे तो outgoing current neutral current is equal to sum of all the incoming currents IR, IY and IP इन तिनों को add कर लो यह हो जाएगा neutral current राइट तो यहां से neutral current को हम लिखेंगे IR कितना है 22 at an angle of minus 30 degree देश आंपियर Y phase का current कितना है 22 at an angle of minus 150 degree आंपियर और plus B phase का current है 22 at an angle of 90 degree आंपियर इन तिनों को आप calculator के help से add कर लो add करने के बाद आपको neutral current की value मिलेगे 22 at an angle of minus 30 degree प्लस 22 at an angle of minus 150 प्लस 22 at an angle of 90 degree तीनों को add करने के बाद आपको answer मिलेगा 0 जो neutral wire है उसमें 0 current flow करता है यह case था हमारा ideal ideal case में आपने देखा कि जो neutral wire है उसमें 0 ampere current flow करता है means neutral wire में कोई भी current flow नहीं करता है लेकिन जो हमारा phase wire है उसमें तो current flow करेगा है राइट तीन फेजेज हैं तीनों phase में आपको यहां पर current flow करता हुआ नजर आएगा यदि आप यहां पर multimeter लगाके आप जो transmission lines है उसमें यदि आप multimeter लगाके चेक करोगे या फिर current transformer लगाकर आप उसको चेक करोगे बैतर होगा कि current transformer लगाना है और यहां पर अगर आप चेक करोगे तो जो r phase की wire है उसमें current flow करेगा एकॉर्डिंग तो इस question r phase में कितना current लोगाट है बाई सामप्यार करेगा इसमें फ्लोगाट है जो y phase है इसमें भी बाई सामप्यार करेगा current लोगाट है इन तीनों phase wire में current लोगाट है बट जो neutral wire है इसमें कोई भी current flow नहीं करता है जीरो आपके ओके यह तो था हमारा ideal case तर था जबकि तीनों ही phases से जितने भी houses को connect किया गया है सारे houses में जितने भी equipments connected है electrical equipments वो सभी same power को draw करते हूं यानि कि जो impedance है तीनों phase से जो connected है equipments उनका जो impedance है impedance हमारा same है अब हम यहां पर लेते हैं practical case प्रैक्टिकल केस ऐसा होगा कि प्रैक्टिकल केस में क्या होता है ना कि तीनों phase पर equal load नहीं होगा राइट आर फेस वाई फेस वी फेस इन तीनों phase पर equal load नहीं connect होगा यहां पर देखो suppose आर फेस के साथ हम यहां पर connect कर देते हैं this is आर फेस आर फेस के साथ जितने भी equipments connected है इन सभी का suppose load हमने ले लिया कि इसका जो impedance होगा 10 attending all of 45 degree है इसका impedance है राइट जो वाई फेस है वाई फेस के साथ जितने भी equipments connected है वाई फेस से जितने भी equipments connected है उन सभी का जो टोटल impedance होगा वह हो जाएगा 15 attending all of 30 degree है ऐसा है जो वी फेस है वी फेस है वी फेस के साथ जितने भी equipments connected है इन सभी का जो impedance हो जाएगा टोटल impedance 8 attending all of इसको ले लेते हैं 60 degree 8 attending all of 60 degree यह तीनों लोड है राइट दिस इस वाई फेस वायर दिस इस बी फेस वायर और दिस इस आर फेस राइट अब साथ ही यहां पर हम neutral point भी बनाएंगे neutral point से पहले मैं यहां पर transformer का secondary दिखा देता हूं इस आर फेस दिस इस वाई फेस एंड दिस इस बी फेस आर वाई बी यह तिनों फेस हैं इसके साथ connect करेंगे और जो बी फेस है उसको बी फेस के साथ ऐसे connect करेंगे राइट और यहां पर जो हमारा neutral wire होगा neutral point of transformer इसके साथ हम यह neutral wire लेके आएंगे और यहां पर connect होगा यह क्या है यहां पर हमने क्या किया है neutral wire को ground किया है it means जो यहां का voltage हो जाएगा यह हो जाएगा जीरो वोल्ट तो जब वहां का voltage 0 होगा तो यह जो हमारा neutral point है यहां का voltage 0 वोल्ट हो जाएगा अब देखो जो हमारा R papaces R papages do voltage induce होगा को, यहां पर हमने क्या किया है कि जो transformer का secondary उसमें सिर्फ अभी हम fundamental की बात करते हैं ish Harmonic की बात नहीं करते हैं कि जो हमारा transformer का secondary है उसमें कोई भी Harmonic नहीं है Harmonic voltage नहीं है इसमेंता कोई हमारा है 220 एटनेंगल और य फेस के क्रॉस का जो वोल्टेज हो जाएगा ये है 220 एटनेंगल और जो बी फेस है इसमें वोल्टेज इंड्यूस हो रहा है कितना 220 एटनेंगल और प्लस 120 अब सेम यही वोल्टेज आपको कहां देखने को मिलेंगे जो रोड है वहाँ पर नजर आएगा यानि कि जो आर-फेस के क्रॉस का जो लोड कनेक्टेट है इसके क्रॉस मोलेगा 220 एंग आ य्जह आएगा 220 एंगल और प्लस 120 ए mind अब आपको find out करना है कि R phase में current कितना flow करेगा, Y phase में current कितना flow करेगा और B phase में current कितना flow करेगा, ओके, यहां देखो, this is R phase current, I R, this is Y phase current, I Y, this is B phase current, I B, इन तीनों को सबसे पहले में find out कर लें, ओके, देखो, R phase current, R phase के cross का voltage कितना है, 220 attain angle of 0 degree, divided by impedance, impedance कितना है, 10 attain angle of 45 degree, so, यह कितना हो जाएगा, 22 attain angle of minus 45 degree, इतना current flow करेगा, R phase में, यदि मैं Y phase current की बात करूँ, तो Y phase के cross का voltage होगा, 220 attain angle of minus 120 degree, यह दो voltage हो गया, divided by impedance, impedance इसका है, 15 attain angle of 30 degree, so, 220 divided by 15, यह हो जाएगा, 14.667, this is 14.667 attain angle of minus 150 degree, इतना current flow करेगा, Y phase में, और B phase में कितना current flow करेगा, 220 attain angle of plus 120 degree, divided by 8 attain angle of 60 degree, अब फिर हम क्या करते हैं, वहाँ पर हम apply करेंगे, जो मरा neutral point है, यह जो मरा neutral point है, यहाँ पर हम apply करेंगे, यहाँ पर हम अप्लाई करेंगे, देखिए, यहाँ पर हम, केसियल apply करने बारें, जब हम केसियल apply करेंगे, केसियल apply करने के बाद हमें पता चलेगा, कि वहाँ पर जो neutral है, neutral में कितना current flow करेगा, यहाँ देखो, R phase current, IR, Y phase current, IY, B phase current, IB, यह तिनों current आएगा, उसके बाद यह है neutral wire, जिसमें कि current flow करेगा, I, N, neutral current, right, so, neutral current क्या हो जाएगा, neutral current will be equal to, neutral current हमारा outgoing current है, तो जब हम इस neutral point पर, यह जो हमारा neutral point है, यह, इस neutral point पर जब हम, केसियल apply करेंगे, तो केसियल के according क्या होगा, कि जो हमारा outgoing current है, यानि कि neutral wire से जो current flow करेगा, I, N, वो equal to होगा, all of the incoming current, sum of the all incoming currents, यानि कि IR current, plus IY current, plus IB current, इन तीनों currents को हम यहाँ पर लिख लेते हैं, क्या क्या था, इसकी values क्या थी, 22 at an angle of minus 45, this is 22 at an angle of minus 45 degree, 14.667 minus 150, 14.667 minus 150, 27.5 60 degree, 27.5 at an angle of 60 degree, इन तीनों को बस हमें add करना है, वोई current हो जाएगा, neutral wire में flow होने वाले करेगा, जब हम तीनों को add करते हैं, 22 at an angle of minus 45, plus 14.667, angle minus 150 plus 27.5 angle 60 degree, जब हम इन तीनों को add करेंगे, तो add करने के बाद, जो current की value आपको मिलेगे, 16.63 at an angle of 3.2 degree, यहाँ पर आपको देखने से यह पता चलड़ा होगा, कि जो neutral wire है, यहाँ पर current flow कर रहा है, कितना current flow कर रहा है, 16.63 आपर current flow कर रहा है, यानि कि जो हमारा यह था, practical case था इसमें, जो neutral current है, यह 0 नहीं है, 16.63 आपर current इसमें flow कर रहा है, यानि कि जो भी हमारे यहाँ पर phases है, phase wire जो है, r phase देखो, जो हमारा r phase का current है, r phase में कितना current flow कर रहा है, 22 आपर current flow कर रहा है, y phase में current कितना flow कर रहा है, y phase का जो wire है, इसमें current flow करता है, 14.67 आपर, जो b phase है, इसमें current कितना flow करता है, b phase में current flow करता है, 27.5 आपर, और जो हमारा neutral wire है इसमें zero current flow नहीं कर रहा है इसमें कितना current flow कर रहा है इसमें 16.63 आमपर इसमें जो current flow करता है 16.63 आमपर का current इसमें प्रोग कर रहा है तो overall आपको क्या समझ में आया इस पूरे lecture का जो conclusion है और यह है कि ideally यदि मैं बात करूँ कि जो neutral wire है उसमें से कोई भी current flow नहीं करेगा यह ideal case है कि उसमें कोई current flow नहीं करेगा but practically ऐसा possible नहीं होता है practically neutral wire में भी current flow करते हैं और neutral wire में current flow करने का जो reason है वो यह है कि जो हमारा transformer है transformer से जो भी load हमारे connected है वो unbalanced load है balanced load नहीं होता है जो तीन phases है इन तीनो phase पर equal loading नहीं होती है different different loading होती है right तो तीनो phases पर different loading होनी की वज़र से यहां पर आपको दिखाई दे रहा है कि neutral wire में current flow करते हैं okay so it's all about this lecture I hope आपको यह lecture पसंद आया होगा so thank you so much and bye bye you